नमस्कार, आप देख रहे हैं PunjabKesari, मैं आपके साथ हूं ज्योति शर्मा। ayodhya में राम मंदिर की pran pratishtha के लिए कुछ ही समय अब बचे हैं। इसके बीच Shankaracharya Avimukteshwaranand Saraswati ने पीएम मोदी की तारीफ की है। उन्होंने कहा कि मैं मोदी विरोधी नहीं हूं। सच्चाई यह है कि Narendra Modi के प्रधानमंत्री बनने से हिंदुओं का स्वाभिमान जाग गया है। यह छोटी बात नहीं है। हमने कई बार सार्वजनिक रूप से कहा कि हम मोदी विरोधी नहीं बल्कि मोदी के प्रशंसक हैं। Shankaracharya ने हाल ही में ayodhya में रामलला की pran pratishtha पर सवाल खड़े किए थे। हालांकि अब उनके सुर बदल गए हैं। क्या कुछ कहा है, आइए आपको सुनाते हैं।
सच बात यह है कि Narendra Modi के आने से, उनके प्रधानमंत्री बनने से हिंदुओं का स्वाभिमान जागा है। और हिंदुओं का जो स्वाभिमान जागा है ये कोई छोटी बात नहीं है। कही है कि हम anti-Modi नहीं हैं बल्कि मोदी के प्रशंसक हैं। और इसलिए प्रशंसक हैं क्योंकि इतना हिम्मती और हिंदुओं के पक्ष में दृढ़ता के साथ खड़ा रहने वाला कौन सा दूसरा प्रधानमंत्री अभी तक आज़ाद भारत में हुआ है, बताओ ना। अच्छे अच्छे प्रधानमंत्री हो गए, हम किसी की आलोचना नहीं कर रहे हैं, उन सब की अपनी अपनी विशेषताएं थी, लेकिन हिंदू भावना को समर्थन देने वाला, हिंदू स्वाभिमान को, हिंदू के आत्मबल को बढ़ाने वाला ये तो पहला ही प्रधानमंत्री है ना। और हम एक हिंदू होने के नाते एंटी कैसी बात करते हैं। आप लोगों को तो केवल यही धुन है, एक ही एजेंडा आप लोगों ने बना लिया है media ने कि बस anti-Modi, anti-Modi सिद्ध कर दो।
Shankaracharya ने कहा कि हम उनकी प्रशंसा करते हैं क्योंकि स्वतंत्र भारत में ऐसा कौन सा प्रधानमंत्री है जो इतना बहादुर है, जो हिंदुओं की दृढ़ता से खड़ा है। हम किसी भी आर-, किसी की आलोचना नहीं कर रहे हैं, लेकिन वह पहले ऐसे प्रधानमंत्री हैं जो हिंदू भावनाओं का समर्थन करते हैं। उन्होंने सवाल करते हुए कहा कि क्या एक हिंदू के रूप में हम खिलाफ हैं? आप क्या कह रहे हैं? media एक एजेंडा है हमें मोदी विरोधी साबित करने का। और क्या कुछ कहा, आइए आपको सुनाते हैं।
इन्हीं प्रधानमंत्री के द्वारा, इन्हीं के गृह मंत्री के द्वारा धारा 370 समाप्त की गई, क्या उसका स्वागत हमने नहीं किया? नागरिकता कानून लाया गया, क्या उसके बारे में हम लोगों ने अच्छा नहीं कहा? समान नागरिक संहिता की जब बात की जाती है तो अपनी जो हमारी धार्मिक चिंताएं हैं उनको व्यक्त करते हुए क्या हम उसका स्वागत नहीं करते हैं?
प्रधानमंत्री जी ने स्वच्छता का अभियान देश में चलाया, क्या हम लोगों ने उसमें कोई बाधा डाली? क्या उसकी सार्वजनिक प्रशंसा नहीं की गई? श्री राम जन्मभूमि के निर्णय के आने के बाद किस तरह से लॉ एंड आर्डर को पूरे देश में मेंटेन किया गया, किसी प्रकार का कोई दंगा फसाद नहीं होने दिया गया, इतने बड़े निर्णय के आने के बाद भी ये जो उनका प्रशासन के संचालन का कौशल था, क्या इसके बारे में हम लोगों ने सार्वजनिक रूप से प्रशंसा नहीं की? जो हिंदू होने के नाते हिंदू भावना को जब बल मिलता है तो स्वाभाविक रूप से प्रसन्नता होती है और ये काम Narendra Modi जी कर रहे हैं।
उन्होंने ये भी कहा कि आप बताइए, जब पीएम ने अपने गृह मंत्री के जरिए संसद में अनुच्छेद 370 को निरस्त किया तो क्या उस समय हमने फैसला का स्वागत नहीं किया था? किया था। इससे पहले हाल ही में Avimukteshwaranand Saraswati ने Pran Pratistha पर सवाल खड़े करते हुए कहा था कि अधूरे मंदिर में Pran Pratistha नहीं की जानी चाहिए। हालाँकि अब उन्होंने कहा है कि उन्हें मोदी विरोधी साबित किया जा रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है। खबरों का सिलसिला लगातार जारी है, देखते रहिए Punjab Kesari. नमस्कार।